नमस्कार दोस्तों, आपको फिर से स्वागत है एक नए वीडियो पे। दोस्तों, क्या आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो आप ज़रूर देखें, क्योंकि आपके कुछ जाने अनजाने गलतियों के कारण व्हाट्सअप कर सकता है आपके नंबर को बैंड। तो 2022 में व्हाट्सअप के कुछ नए नियम आप जान लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों, आखिर व्हाट्सअप अकाउंट बैंड होता क्यों है, पहले हम ये जान लेते हैं। अगर व्हाट्सअप मान लेता है कि आपके अकाउंट से स्पैम मैसेजेस या फेक न्यूज़ेस फैल रहा है और कई लोग आपको ब्लॉक कर रहे हैं या आपके अगेंस्ट कंप्लेन या रिपोर्ट कर रहे हैं, तो इस आधार पे व्हाट्सअप आपको ब्लॉक कर सकता है। उनका उद्देश्य है मैक्सिमम प्रॉफिट और रेवेन्यू अर्न करना। और व्हाट्सअप है एक्चुअली फेसबुक की कंपनी, तो इस टाइप की जो कंपनियां हैं मैक्सिमम वो अपने मतलब यूज़र से प्रॉफिट अर्निंग अर्निंग करने का मतलब उनका मोटिव होता है। और ये तभी संभव है जब उनकी दी गई सर्विस, मतलब जो सर्विस वो प्रोवाइड करते हैं कस्टमर को, वो सर्विस क्लीन और स्पैम फ्री रहे। तो इसलिए जितना हो सके उनकी सर्विस को वो लोग अपनी स्पैम फ्री और क्लीन रखते हैं, ताकि यूज़र उनसे और जुड़े और उनकी रेवेन्यू और बढ़े। अगर वो स्पैम फ्री या क्लीन नहीं रखेंगे तो यूज़र उनसे जुड़ेंगे नहीं, और यूज़र जुड़ेंगे नहीं तो उनकी आमदनी या रेवेन्यू मतलब उनकी अर्न नहीं होगी। तो ये कुछ ऑप्शन के लिए, मतलब ये कुछ चीज़ों के लिए ये अपनी जो प्लेटफॉर्म है उनको साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करते हैं, और जो इस तरह की मतलब स्पैम वगैरह करते हैं तो उनको ज़्यादातर ब्लॉक कर देते हैं। हम कई सारे लोग अचरज और सोचते हैं कि ऐसा कैसे होता है, कैसे हो सकता है, ये पॉसिबल कैसे है। लेकिन हाँ दोस्तों, ऐसा ही होता है, क्योंकि हम जब उनकी नियम नहीं मानते तो उनकी जो मतलब टर्म्स एंड कंडीशन वायोलेशन करते हैं, तब उसके हिसाब से वो अपने कदम उठा सकते हैं, वो अपने स्टेप ले सकते हैं। आपकी व्हाट्सएप बैंड दो तरीके का हो सकता है, एक परमानेंट और एक टेम्पोररी। अगर टेम्पोररी हुआ तो वो ज़्यादा से ज़्यादा आपका आठ से या चौबीस घंटे के अंदर वो हो जाएगा, लेकिन अगर परमानेंट हुआ तो कोई एक्सक्यूजेस मतलब नहीं मानेंगी व्हाट्सएप की टीम्स, और मतलब कोई सफाई वो नहीं देंगी, सीधा बैंड, बैंड मतलब पूरा बैंड। और दो तीन बार टेम्पोररी बैंड होने के बाद अगर कुछ वैसा कुछ मिला फिर भी व्हाट्सएप परमानेंट बैन कर सकता है, ये उनकी अधिकार में आता है। तो दोस्तों, अब सवाल आता है कि हम इसे बचे कैसे। तो दोस्तों, पहली बात तो ये है, आप ध्यान में रखिए, आप जिसे मैसेज करते हैं वो आपको पहचाने और आप भी उन्हें पहचाने। और दूसरी बात है कि आप लगातार कई सारे मैसेज किसी व्यक्ति को ना करें, लगातार आप मैसेज के ऊपर मैसेज इस तरह की ना करें। और वो जिससे जिसे आप मैसेज कर रहे हैं वो अगर आपको रेस्पॉन्ड नहीं देता है, कुछ रेस्पॉन्ड नहीं देता है और मान लो रिपोर्ट कर देता है, तो फिर कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। हालांकि कोई एक व्यक्ति से इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन फिर भी अगर इस तरह आप कई सारे लोगों को मैसेज देते हैं या न्यूज़ कुछ भेजते हैं जो फेक हो सकता है, या ये सब स्पैम में मतलब सम्मिलित होता है, ये सब इसको स्पैम मतलब कहा जाता है, व्हाट्सएप के हिसाब से इसको स्पैम कहा जाता है, और तब आपके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। तो ये सब आप ध्यान में रखिए।
तो दोस्तों अब सवाल है कि मान लो अगर इस तरह से कुछ हो गया और आपके अकाउंट भी बंद हो गए तो फिर आप क्या करेंगे? तो कुछ नियम है जिसके हिसाब से आप आपका अकाउंट फिर ठीक कर सकते हैं। तो चलिए हम वो नियम थोड़ा देख लेते हैं, थोड़ा एक वीडियो बना के उसका कुछ नियम हम देख लेते हैं। तो चलिए, जब व्हाट्सएप बैन करता है अकाउंट तो इस टाइप का कुछ मैसेज मतलब आपके मोबाइल पे, आपका मोबाइल स्क्रीन पे दिखाई जाती है, इस टाइप का कुछ मैसेज आता है। तो फिर हम व्हाट्सएप का जो अपनी ऐप है वो ऐप डबल क्लिक करके वो खोलेंगे। खोल के यहाँ पे अपनी नंबर डालेंगे हम। यहाँ पे जो रेड कलर की जो सर्कल दिया हुआ है आप देख रहे हैं, वहाँ पे अपना नंबर डाल दें और डालने के बाद फिर हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों इस टाइप का कुछ ऑप्शन आएगी, यहाँ पे लिखा हुआ है सपोर्ट और कैंसिल इस टाइप का। तो हम सपोर्ट में क्लिक करेंगे, जो रेड सर्कल दिया हुआ है सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये वाले ऑप्शन आएंगे। तो इस वाले ऑप्शन में ऊपर में हमको लिखना है कि हम किस कारण से, मतलब जो भी कारण वर्ष मतलब आपका अकाउंट सस्पेंड किया गया है, बैन किया गया है, तो वो कारण हम यहाँ पे लिख देंगे। तो मैंने यहाँ पे जस्ट लिख दिया suddenly stop my account please cooperate और हेल्प, इस टाइप का कुछ आपको जो भी है आप लिख सकते हैं। उसमें उसमें कोई मतलब उतना ये नहीं है, आप जो भी आपका मन में है वो आप लिख सकते हैं। और लिख के फिर हम नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे ढेर सारी ऑप्शन है, मतलब आपका वो कारण आएगी, मतलब कौन सा कारण यहाँ पे वो आप क्लिक करने के लिए आएगी। तो वो आप कुछ भी नहीं करना है, एकदम लास्ट में जो आपका रेड सर्कल दिया हुआ है उसमें आप जस्ट क्लिक कर दें। वो क्लिक करने के बाद आपको वो डायरेक्ट रीडायरेक्ट आपको आप आपकी जो मेल है वो मेल के साथ वो रीडायरेक्ट कर देंगे। तो मेल पे आप देख लें यहाँ पे कि आपका नंबर वगैरह सब ठीक है कि नहीं। मैं मैंने यहाँ पे कुछ आ, मतलब सुरक्षा के कारण ब्लर किया हुआ है कुछ ऑप्शन सब। यहाँ पे आपका ऑप्शन सब आएगी, आपका नंबर वगैरह सब आएगा। तो नंबर अगर आपका सही है तो ऊपर में आप देख पा रहे हैं कि एक रेड सर्कल दिया हुआ है, मतलब सेंड कर दे डायरेक्ट, वो डायरेक्ट व्हाट्सएप की मतलब ऑफिशियल वेबसाइट में चली जाएगी। तो आप सेंड कर दें। सेंड करने के बाद फिर आप अपना जीमेल अकाउंट खोलें। अकाउंट खोलने के बाद यहाँ पे जो आप देख रहे हैं रेड सर्कल, मतलब वहाँ पे सपोर्ट, मतलब व्हाट्सएप की तरफ से सपोर्ट बोल के उस टाइप का एक मतलब आएगी कि आपने मेल भेजा है क्या क्या, इस टाइप के मतलब कुछ यहाँ पे आएगी। तो यहाँ पे मैंने रेड कलर की सर्कल दिया हुआ है, आप देख पा रहे हैं। तो मतलब ये सपोर्ट जब आ गया मतलब आपका प्रॉब्लम लगभग solve हो गया। उसके बाद हम फिर नया से एक बार मोबाइल को रीसेट कर लेंगे या रीस्टार्ट करके फिर व्हाट्सएप के अकाउंट खोलेंगे, मतलब व्हाट्सएप की ऐप को डबल क्लिक करेंगे। व्हाट्सएप की ऐप डबल क्लिक होने के बाद इस टाइप का आएगा। तो वहाँ पे आप अपना नंबर डाल दें। नंबर डाल के फिर नेक्स्ट करें। नेक्स्ट करने के बाद अगर ये वाला ऑप्शन आ गया दोस्तों, एडिट और ओके इस टाइप का कुछ ऑप्शन आता है, अगर ये वाला ऑप्शन आ गया तो समझ लें आपका अकाउंट मतलब एक्टिव हो जाएगा। तो एडिट में आप ओके में तो ओके डाल दें।
फिर आपका नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए आपका ऑटो जनरेट मतलब जो जो पासवर्ड आपका जो ओटीपी होता है मोबाइल पे आता है, नंबर पे ओटीपी आएगा, तो ओटीपी डाल लें। ओटीपी डालने के बाद फिर आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। दोस्तों तो यही था एक छोटा सा वीडियो, asha karta hu aapko अच्छी लगी होगी और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए जय हिंद।